बच्चों, सुप्रभात। आज मैं आप लोगों के सामने कक्षा सात के संस्कृत पुस्तिका से प्रथम पाठ लेकर के आया हूँ। इस पाठ का ये शीर्षक है सुभाषितानी। सुभाषितानी का अर्थ होता है सुंदर वचन। इसमें जो सूक्तियाँ हैं वो काफ़ी ज्ञानवर्धक हैं। मैं पहली सूक्ति का पाठन कर रहा हूँ, आप ध्यान दें। ये पहली सूक्ति है, पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलमन्नं सुभाषितम मूढ़े ही पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधीयते। पृथिव्याम मतलब पृथ्वी पर, यहाँ पृथ्वी में सप्तमी एक वचन का प्रयोग हुआ है। मूढ़े मतलब होता है मूर्खों के द्वारा, और पाषाण खंडेषु, पाषाण मतलब पत्थर, खंडेषु टुकड़ों में, रत्न संज्ञा मतलब रत्न का नाम, अविधितीय विधीयते मतलब समझा जाता है या दिया जाता है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि पृथ्वी पर तीन ही रत्न हैं, जल, अन्न तथा सुंदर वचन, किंतु मूर्खों के द्वारा पत्थर के टुकड़े को ही रत्न समझा जाता है। भावार्थ, धरती पर अन्न, जल एवं मीठे वचन से अधिक मूल्यवान कुछ भी नहीं है। ये दूसरे नंबर पे जो सूक्ति है, सत्येन धार्यते पृथ्वी सत्येन तपते रविः सत्येन वाति वायुश्च सर्वं सत्ये प्रतिष्ठितम। सत्येन मतलब सत्य से, तृतीया एक वचन का प्रयोग हुआ है, धार्यते धारण किया गया है, तपते मतलब जलता है, वाति बहता है, वायुश्च वायु जोड़ च वायुश्च हवा भी, प्रतिष्ठितम स्थित है। अर्थ हुआ पृथ्वी सत्य के द्वारा या सत्य से धारण की गई है, सूर्य सत्य से तपता है और हवा भी सत्य के द्वारा बहती है, सभी कुछ सत्य में ही स्थित है, अर्थात सत्य से बढ़कर कुछ भी नहीं। दाने तपसी शौर्ये च विज्ञाने विनये नये विस्मयो न हि कर्तव्यो बहुरत्ना वसुंधरा। दाने दान में सप्तमी विभक्ति का ये शौर्ये, दाने, विज्ञाने, विनये, नये सभी में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। कारक का चिन्ह में का इसमें अर्थ प्रकट हो रहा है। दान में, तपसी तपस्या में, शौर्य पराक्रम में, विज्ञाने विज्ञान में, विनये विनती में, नये नीति में, विस्मयो मतलब आश्चर्य, कर्तव्यो मतलब करना चाहिए, और बहुरत्ना मतलब अनेक रत्नों वाली। तो ये दाने तपसी शौर्ये च विज्ञाने विनये नये विस्मयो नो ही कर्तव्यो बहुरत्ना वसुंधरा। इसका अर्थ क्या हुआ दान, तपस्या, पराक्रम, विज्ञान, विनय एवं नीति में आश्चर्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह धरती बहुरत्ना है। भावार्थ इसका क्या आ रहा है? इस धरती पर दान, तपस्या, पराक्रम आदि का एक से बढ़कर एक उदाहरण है, अतः इसमें विस्मय नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। सद्भिरेव सहासीत सद्भिः कुर्वीत संगतिम सद्भिर्विवादं मैत्रीं च न सद्भिः किंचिदाचरेत्। सद्भिः, सद्भिः जोड़ एव, सद्भिरेव मतलब सज्जनों के साथ ही। सह जोड़ आशीत, सहाशीत मतलब साथ बैठना चाहिए। कुर्वीत करना चाहिए। सद्भिः, सद्भिर विवादम, सद्भिः जोड़ विवादम, सज्जनों के साथ विवाद। अर्थ क्या आ रहा है? सज्जन व्यक्ति के साथ ही उठना बैठना चाहिए, संगति भी सज्जनों से ही करनी चाहिए। विवाद भी हो तो सज्जन व्यक्ति के साथ ही, दुर्जन व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का विवाद नहीं करना चाहिए। अर्थात दुर्जन व्यक्ति, बुरे आचरण वाले व्यक्ति से दूर रहना चाहिए। धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जः सुखी भवेत्। धन धान्यम, धन धान्य प्रयोगेषु प्रयोग में, विद्यायाः, यहाँ विद्या शब्द में षष्ठी एक वचन विभक्ति लगी हुई है। विद्यायाः विद्या का, संग्रहेषु ये सप्तमी बहुवचन में है, संग्रह करने में, आहारे भोजन में, त्यक्त लज्जा लज्जा त्याग कर, भवेत होना चाहिए या रहना चाहिए। तो धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जा सुखी भवेत। अर्थ क्या हुआ? धन का प्रयोग करने में, विद्या प्राप्त करने में, भोजन तथा दैनिक व्यवहार में शर्म या संकोच त्याग कर सुखी होना चाहिए। अर्थात धन, विद्या एवं भोजन प्राप्त करने में संकोच करने पर संतुष्टि की प्राप्ति नहीं होती है। क्षमावशी कृतिर्लोके क्षमया किम न साध्यते, शांति खड्गः करे यस्य किम करिष्यति दुर्जनः। क्षमावशी कृतिर्लोके संसार में क्षमा, क्षमया क्षमा से, यहाँ क्षमया क्षमा शब्द में तृतीया एक वचन लगा हुआ है, क्षमा से।
शांति खड़गः, शांति की तलवार, यस्य मतलब जिसके, दुर्जनः मतलब बुरे आचरण वाले लोग। अर्थ क्या आ रहा है? संसार में क्षमा के द्वारा क्या नहीं साधा या किया जा सकता है? जिसके हाथ में क्षमा रूपी तलवार हो, दुर्जन व्यक्ति भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अर्थात क्षमा करना सर्वोत्तम गुण है, जिसके द्वारा सब पर विजय पाया जा सकता है। बच्चों, अब मैं अभ्यास कार्य की तरफ जा रहा हूँ। इसमें जो प्रश्न है, पहला है एक पदेन उत्तरत, एक शब्द में उत्तर लिखना है। जैसे पृथ्वी या पृथिव्यां कति रत्नानि, पृथ्वी पर कितने रत्न हैं? तो त्रीणि, पृथ्वी पे तीन रत्न है। मूढ़े ही कुत्र रत्न संज्ञा विधीयते, मूर्ख लोगों के द्वारा किसे रत्न समझा जाता है? तो पाषाण खंडेशु, पत्थर के टुकड़ों को। पृथ्वी केन धार्यते, पृथ्वी किस चीज से धारण की गई है? तो सत्येन, सत्य से। कह संगतिम कुर्वीत, किससे संगति करनी चाहिए? तो सद्भिः से, सज्जनों से। लोके वशीकृति क्या, लोगों को वश में करने के लिए क्या है? तो क्षमा। अब है दूसरा प्रश्न, इसमें प्रश्न निर्माण करना है। जैसे कौन नंबर में है सत्येन वाति वायोः, सत्य से हवा बहती है। तो सत्यन के लिए प्रश्न वाला शब्द आएगा केन, केन वाति वायोः। सद्भिः एव सहासीत, सज्जनों के साथ उठना बैठना चाहिए। तो यहाँ रेखांकित शब्द है सद्भिः, तो सद्भिः के लिए होगा के, तृतीय बहुवचन की किसके साथ बैठनी चाहिए। वसुंधरा बहुरत्ना भवती, तो बहुत वसुंधरा स्त्रीलिंग शब्द है, तो इसके लिए सर्वनाम आएगा का, का बहुरत्ना भवती। विद्यायाः संग्रहेषु त्यक्त लज्जा सुखी भवेत्, विद्या के संग्रह से संग्रह करने में शर्म को त्याग कर सुखी होना चाहिए। तो यहाँ विद्यायाः षष्ठी एक वचन में स्त्रीलिंग शब्द है, तो इसका सर्वनाम आएगा कस्याः, कस्याः संग्रहेषु त्यक्त लज्जा सुखी भवेत्। सद्भिः मैत्रीं कुर्वीत, सद्भिः किं कुर्वीत। तीसरे प्रश्न में यहाँ मंजूषात मतलब बॉक्स में कुछ शब्द दिए हुए हैं, इन शब्दों को लिंग के हिसाब से अलग अलग छांट कर लिखना है। जैसे रत्नानी, वसुंधरा, सत्येन, सुखी, अन्नम, वहिनी, रवि, पृथ्वी, संगतिम। तो इसमें पुल्लिंग शब्द है, तो ये कुल नौ शब्द हैं, तो तीन तीन शब्द है। तीन पुल्लिंग शब्द में रवि, सत्येन, सुखी, स्त्रीलिंग में वसुंधरा, वहिनी, पृथ्वी और रत्नानी, अन्नम, संगतिम, ये नपुंसक लिंग है। अब नीचे क्रियापद दिया हुआ है, इसमें धातु की पहचान करना है। तो करोति में क्री धातु, पश्य धातु ही है, भवेत भू धातु, तिष्ठति अस्था धातु। क्री मतलब करना, पश्य धातु से अर्थ आता है देखना, भू धातु से होना, तिष्ठ या अस्था से रहना या वसना ये आता है।
ये आ, मेरा मोबाइल नंबर है। आ, बच्चों आप चाहें तो मुझे आ, इस नंबर पे दस बजे से चार बजे के बीच में कभी भी मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।